हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। अगर बात कर लें तो 2021 के शुरुआत में आईबीपीएस का कैलेंडर देखने को मिल गया था, फिर sbi clerk का NOTIFICATION, उसके बाद आईबीपीएस आरआरबी का NOTIFICATION. अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर SBI PO का जो NOTIFICATION है वो कब तक देखने को मिल जाएगा, क्या 2020 की तरह जो NOTIFICATION है वो डिले होगा या फिर जल्दी ही NOTIFICATION दिखने वाला है। अगर बात कर लें एसबीआई और आईबीपीएस की, कितनी भी ख़राब सिचुएशन क्यों ना हो, आईबीपीएस का जो NOTIFICATION है या कैलेंडर है वो कम से कम हमें टाइम पर देखने को मिल जाता है। पता रहता है कि अब इस महीने हमें कैलेंडर देखने को मिलेगा या इस महीने आईबीपीएस का आरआरबी का NOTIFICATION देखने को मिलेगा या आईबीपीएस पीओ क्लर्क का NOTIFICATION देखने को मिलेगा। अगर इस साल की बात कर लें, जैसा कि हम सबको पता है जनवरी में कैलेंडर आ जाता है। इस बार कुछ दिन डिले हुआ लेकिन कैलेंडर देखने को मिला। अब आईबीपीएस आरआरबी का NOTIFICATION आ गया, इसके बाद आईबीपीएस पीओ क्लर्क का भी टाइम पर NOTIFICATION आ जाएगा। एग्ज़ाम कभी भी हो लेकिन NOTIFICATION और कैलेंडर टाइम पे देखने को मिल जाता है। लेकिन एसबीआई की तरफ से ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि इस महीने में NOTIFICATION देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं एसबीआई की तरफ से हमें सरप्राइज़ देखने को मिलता ही है। 2020 में काफ़ी डिले हुआ SBI PO का NOTIFICATION, लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छी देखने को मिली, SBI PO का pre mains interview final result की जो कंप्लीट प्रोसेस है बहुत जल्दी पूरी कर ली गई है, जिसका असर 2021 के NOTIFICATION पर ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन अभी एसबीआई का full focus SBI clerk pre exam conduct कराना है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिलती है या एडमिट कार्ड आ जाता है या एग्ज़ाम की जो डेट है वो आ जाती है, उसके जस्ट बाद हमें SBI PO का NOTIFICATION 100% देखने को मिल जाएगा। अगर जुलाई के स्टार्टिंग में sbi clerk pre का एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाता है तो जुलाई में ही SBI PO का NOTIFICATION आपको 100% देखने को मिल जाएगा। क्योंकि अगर बात कर लें तो सिचुएशन अब नॉर्मल होने लगी है, अब लाइन से आपके एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले हैं, इसलिए आप पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, 100% आपका सिलेक्शन पक्का होगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।